Hello everyone, welcome back to my channel जैसे कि मैंने आपको आलोक इंडस्ट्री के बारे में और भी वीडियो में बता रखा है आलोक इंडस्ट्री काम क्या करती है और उसके फाइनशल्स और उसके लेटेस्ट फाइनशल्स कि वो 9000 करोड के लॉस में क्यों गई है चार हजार करोड का प्रोफिट क्यों आया एक क्वार्टर में उन सब के रीजन्स मैंने पुरानी वीडियो में बता रखा है फिर भी एक बड़ी दुबारा रिपीट करके बता देता हूँ आलोक इंडस्ट्री टेक्स्टाइल से रिलेटेड इंडस्ट्री है और उसको एंडस्ट्री से बेसिकली बैंकरप्सी में जाना पड़ा था और रिलाइंस ने उसे बैंकरप्सी से निकाला है और उसके बाद अब आलोक इंडस्ट्री में कुछ 9,000 करोड का लॉज दिखा गया था और रिसेंट्ली उसमें 4,000 करोड का एक कौर्टर में प्रॉफिट दिखा गया उसके पीछे रीजन यह है कि जून को फिनाइंस मिलने चाहिए थे वो मिल रहे हैं बट कंपनी अभी कुछ खास प्रॉफिटेबल टर्न आउट नहीं हुई है अपने ऑपरेशन के थुरू और कोविट भी चल रहा है तो थोड़ा सा कंपनी को स्ट्रेस में है तो बात करते हैं लेटेस्ट नियूज की ऐसी क्या नियूज है जो आलोग इंडस्टी के शेर को या तो काफी ऊपर ले जा सकती है काफी नीचे ले जा सकती है इस टाइम पर वो नियूज है इस टाइम पर आलोग इंडस्टी की सर्किट लिमिट चेंज होके 10% हो गई है पहले 5% की सर्किट लिमिट थी इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि एक दिन में पहले आलोग इंडस्टी सिर्फ 5% या तो उपर जा सकता था or नीचे गिर सकता था अब वो बढ़के 10% हो गई है 10% होने से एक दिन में आलोग इंडस्टी 10% उपर जा सकता है या 10% नीचे जा सकता है इससे सोचे डबल स्पीड पे इसकी growth भी हो सकती है डबल स्पीड पे इसका share का price नीचे भी गिर सकता है और जैसा कि हमने देखा है कितनी बार आलोक इंडिस्ट्री में कभी upper circuit लगते रहते हैं कभी lower circuit लगते रहते हैं तो ये circuit limit बढ़ने से मेरे को ऐसा लगता है कि investor थोड़े से risk में जादा आ जाएंगे अगर upper circuit लगते रहा तो अच्छी बात है लेकिन अगर कोई lower circuit लगते रहा तो investors के लिए थोड़े सा नुकसान हो सकता है बट over and over ये changes सही हैं अच्छे हैं तो इस वीडियो के लिए इतना ही basically आलोग इंडस्ट्री के circuit लिमिट के changes के बारे में बताना था that's all for this video, bye